Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So आज की रेसिपी है सत्तू की khasta kachori, जो एकदम परफेक्ट फूली फूली बनके तैयार होगी। इसे आप चाहे तो ऐसे खाएं या फिर आलू वाली चने की रस वाली सब्जी के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही बेस्ट लगता है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए रेसिपी को करते स्टार्ट। यहाँ पे मैंने लिया है मैदा। मैदा मैंने यहाँ पे लिया आधा के जी, फाइव हंड्रेड ग्राम्स। अब इसमें डालेंगे नमक। अब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच अजवाइन। उसी के साथ डालेंगे एक चुटकी बेकिंग सोडा। अब हम यहाँ पे डालेंगे कस्तूरी मेथी। इसे हाथों से अच्छे से क्रश करके डालें। अब इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच सरसों का तेल। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से इसमें मोइन लगा लेंगे। तो चलिए अब अब इसका सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे हम। यहाँ पे पानी मैंने नॉर्मल इस्तेमाल किया है, कोई गर्म पानी मैंने यहाँ यूज़ नहीं किया है। इसका सॉफ्ट डो लगा लेंगे। अब हम इसे सॉफ्ट होने के लिए आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसकी स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया एक कप सत्तू, उसी के साथ डालेंगे आधा छोटा चम्मच कलौंजी, अजवाइन डालेंगे आधा छोटा चम्मच। अब उसी के साथ डालेंगे हरी मिर्च बारीक कटा हुआ। अब इसमें डालेंगे हम अदरक, लहसुन, प्याज, सभी हम वेजिटेबल्स को बारीक कट करके डालेंगे इसमें। अब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच गोलकी। अब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इसमें डालेंगे हम कस्तूरी मेथी, इसे भी अच्छे से क्रश करके डालेंगे। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल डालेंगे दो चम्मच। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, दो चम्मच, एक से दो चम्मच पानी डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करके स्टफिंग तैयार हो गई। अब मैदा के आटे के छोटे छोटे पेड़े तैयार कर लेते हैं। अब हम इसमें स्टफिंग फिल करेंगे सत्तू वाली। इसे अच्छे से हम दबा दबा के डालेंगे। इसे अच्छे से सील कर देंगे, सत्तू बाहर नहीं आनी चाहिए इसकी। अब इसे सेप तैयार करने के लिए हम किसी बेलने का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हाथ से दबा दबा के इसकी पूड़ियाँ तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पे हमें लो फ्लेम में सारे कचौड़ियों को इसी तरह फ्राई करना है। धीमी आंच पे कचौड़ी को हम सुनहरा होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए, अब दोनों तरफ से अच्छे से इसे लाल कर लेंगे। ये अच्छे से लाल हो गई है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो लीजिए, बनके तैयार हो गई एकदम khasta kachori, वो भी परफेक्ट, एकदम फूली फूली। ये देखिए कितनी परफेक्ट बनके तैयार हो गई, खास्ता एकदम फूली फूली। अब हम इसे तोड़ के भी देखते हैं। देखिए एकदम परफेक्ट फूल के तैयार हो गई है, खास्ता भी है और फूली फूली कचौड़ी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो do like, share and subscribe my channel. अब इसे हम चने और आलू की रस वाली सब्जी के साथ भी ट्राई कर सकते हैं।